मम्ता बैनर जी ने बिना नामली OEC पर निशाना सादा आलफ संक्यों के के बेच कई कटरपन थी हैं उन्होंने का कि दरसल असुद्दिन OEC के तरफ इशाला करते वे का कि आलफ संक्यों के बेच में कई कटरपन थी हैं हादरबाद की राजनीतिक पार्टी बीजेपी से पैसा लेती है बड़ा आरोप ममता बैनर जी का जो कि AIM-AIM के मुख्या असुत दिन OEC आल इंडिया मजलसे इतिहादल मुसलिमीन की मुख्या असुत दिन OEC पर ये आरोप की भारती जनलता पार्टी से पैसे लेती है यानि की बीजेपी OEC की पार्टी को फंडिंग करती है ऐसे लोगों पर ध्यान नहीं देना चाहिए यानि की ऐसे लोगों के बयान को ज़्यादा महत तो नहीं देना चाहिए ममता बैनर जी के बयान पर OEC ने भी पलटवार किया उन्होंने का कि अलप संक्यों क्यों क्या हलात बंगॉल में खराब है बैन्गॉल में 42 में से 18 सीटे भारती जनता पार्टी कैसे जिद गई OEC ने इस पर प्रटवार किया ममता बैनर जी ने जब यह कहा कि OEC और उनकी पार्टी को भारती जनता पार्टी फंडिंग करती है यानि कि एक तरीके से OEC बीजेपी के मुहरे हैं और अलप संख्यकों में भी काफी कट्रपंथी हैं और ऐसे में असुत दिन OEC का तिलमलाना लाजमी था उन्होंने यह कहा कि साब 42 सीटे हैं बंगॉल के अंदर 18 सीटे अगर बीजेपी जी जाती है तो फिर कुछ न कुछ तो है